नमस्कार दोस्तों वास्तो ग्यान में आपका स्वागत है आज के समय में दोस्त कम और दुश्मन जादा होते हैं जिन पर हम सबसे जादा भरोसा करते हैं अक्सर वही हमें धोका देते हैं कल्यूग में दोस्त कम दुश्मन जादा होते हैं आज एशा और जलन अपनी चरम सीम पर है लोग अपनी जीत पर कम और दूसरों की हार पर जादा खुश होते हैं अगर आपके पास अच्छी नौकरी है खुद का घर है तो सामने वाली लोग आप से खुश कम जलेंगे जादा हम में से ना जाने कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्नोंने अपनों से धोका खाया है और बैटे हैं वो हमारे शत्रू यही नहीं कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जो हमारी काम्याबी से जलने लगते हैं यही नहीं यह हमारी निंदा दूसरों से भी करने लगते हैं हर व्यक्ति अपने शत्रू पर विजे पाना चाहता है पर विजे पाना इतना आसान नहीं है समय आ गया है इस अगनी को समाप्त करने का क्योंकि मैं आपको बताऊंगी वो उपाए जिन्हें अपना कर आप अपने शत्रू पर विजय प्राप्त कर लेंगे पहला उपाए साबुत उड़त की काली डाल के 38 और चावल के 20 दाने मिला कर किसी गड़े में दबा दे और उपर से नीम्बू निचोड़ दे नीम्बू निचोड़ते समय शत्रू का नाम लेते रहें उसका शमन हो जाएगा और वह आपके विरुद कोई कदम नहीं उठाएगा दूसरा उपाए आकारण परेशान करने वाले व्यक्ति से शिग्र शुटकारा पाने के लिए यदि कोई व से तीन बार ठोकर मारें ध्यान रहें यह स्वार्थ वर्ष ना करें अन्यथा हानी हो सकती है तबी करें जब आपको कोई परेशान कर रहा हो तीसरा उपाए यदि शत्रू अधिक तंग कर रहे हो तो मोर के पंक पर हनुमान जी के मस्तक के सिंदूर से मंगलवार या शनिव रातरी में उसका नाम लिख कर अपने घर के मंदिन में रात भर रखें प्राते काल उठकर बिना नहाय धोए चलते पानी में बहा दें शत्रू शतूरता छोड़कर मित्रता का विवहार करने लगता है चौथा उपाए शत्रू नाज तथा मोग शांती के लिए कात्य माता प्रसिद है इनकी किरपा पानी के लिए इस मंत्र का जाब करें ओम कात्या यने नमे सुबस नान आदी के बाद 21 बार इस मंत्र का जाब करें यदि 21 बार ना कर सकें तो 11 बार ओम कात्या यने नमे मंत्र का जाब करें यदि समय का अभाव हो तो इस मंत्र को 5-7 बार सुनें फिर देखिए आपके शत्रू का नाश कैसे होता है। पाच्वा उपाए चिन मस्ता देवी शत्रू नाश की सबसे बड़ी देवी है। भगवान परशुराम ने इसी विद्या के परभाव से अपार बल अरजित किया था। देवी आयू अकरशक, धन भुद्धी, रोग मुक्ती वर शत्रू नाश करती है। शास्त्रों में देवी को ही प्राण तोशनी कहा गया है। इनकी पूजा से शत्रू बंदन से निश्चित मुक्ती मिलती है। इसलिए अपने शत्रू से शुटकारा पाने के लिए माता चिन मस्ता देवी की पूजा अर्चना करे। कैसे करे पूजा। शनिवार के दिन स्नान आदी के बाद देवी का पूजन शुरू करे। अपना मुख दक्षिन या पश्चिन दिशा की और रखे। नीला या काला कपड़ा बिच्छा कर उस पर देवी की मूर्ती रखे। मूर्ती ना हो तो देवी का चित्र भी रख सकते हैं। नारियल काले चने, साबुत उड़त और गुड लेकर देवी के चड़नों में अरपित करे। इसके बाद लाजवरत या काले काले हकीक की माला से देवी का नाम जपे। निश्चित ही शत्रू से छुटकारा मिल जाएगा। पूजा के बाद देवी के सामने रखी सामगरी मंदिर में दे दे। छटा उपाए, यदि आप एक काम्याब जिंदगी से नीचे आ गए हैं। घर, काम, नौकरी सब धीरे-धीरे चोपट हो रही है या हो गई है। पैसे-पैसी के लिए आप परिशान हो रहे हैं। तो हो सकता है आपकी काम्याबी से जल कर किसी ने आप के लिए कोई शड़ेंत्र रचा हो। ऐसे में इस उपाए को अपना कर आप इस शड़ेंत्र को तोड़ सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए दक्षिन दिशा की ओर मुख करके बैठें। अब एक काला वस्त्र ले और उसे अपने सामने बिछा ले। उस काले वस्त्र पर एक महा काली का चित्र स्थापित करें। और महा काली की समानने तरीके से पूजा करें। पूजा करने के बाद एक नीम्बू ले और सिंदूर ले। अब इस नीम्बू पर सिंदूर से अपने शत्रू का नाम लिखें। शे संदूर को सरसो के तेल या तिल के तेल में घोल ले और संकल्प ले। मुंगा काला हकीक या रुद्राक्ष की एक माला ले और क्री क्री शत्रु नाशनी क्री क्री फट मंत्र की ग्यारा माला का जाब करें प्रतेक माला के पूरे होने पर नीम्बू के उपर उड़त की दाल इस भावना से चड़ाएं कि महकाली मा आपके शत्रू के द्वारा रचे गए शत्यंत्र को नश्ट कर दे। जबके पूर्ण होने के पश्चाथ एक तांबे का लोटा या मिट्टी के छोटी सी मट्की ले। अब नीम्बू को लोटे या मट्की में डाल दे। अब काले वस्त्र पर से मा के चित्र को हटा ले। और उस कपड़े में मट्की का मुँ बान दे। अब मट्की को अपने पीछे मुड का ना देखें। घर पर पहुंचकर स्नान कर ले। इस उपाय को करने से आपके शत्रू का शडयांत्र विफल हो जाएगा। व्यक्तिकत बाधा निवारन के लिए। व्यक्तिकत बाधा के लिए एक मुठी पिसा हुआ नमक लेकर शाम को अपने सिर के उपर से लाब मिलेगा। हमारे परिवार के किसी भी सदस्य की ग्रहस्तिती थोड़ी भी अनुकूल होगी। तो हमें निश्चित ही इन उपायों से भरपूल लाब मिलेगा। मनश्य जीवन में दूसरों को सफल होते हुए देखकर बहुती कम खुश होता है। जैसे जैसे आप सफ को देखकर आपका विरोध करने के लिए कोई न कोई शत्रु आपका बन ही जाता है। यह शत्रव आपकी जीवन की सफलता के रहा में रोडे बन जाते हैं। और कई बार आपको हानी पहुचाने का काम भी करते हैं। तो दोस्तों आप इन उपायों को अपनाकर अपने शत् आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों